मैं तो बोलते हुए मेरी जबान कट के गिर जाएगी, पर बोलना होगा, क्या करें। <laughs> कि हे सीते, अगर तुम्हें लगता है कि युद्ध
Vikas DivyaKirti, ये नाम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। एजुकेशन की दुनिया में इन्होंने अपना वर्चस्व कायम कर रखा है। दृष्टि I A S coaching चलाते हैं, सोशल मीडिया पर हमेशा छाए रहते हैं। इस वक्त चर्चाओं में है भगवान राम और माता सीता पर दिए गए विवादित बयान की वजह से। तो चलिए विस्तार से बताते हैं क्या है पूरा मामला। दरअसल सोशल मीडिया पर आजकल एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें यू पी एस सी की तैयारी कराकर देश में I A S, I F S, I P S जैसे नौकरशाह पैदा करने वाले संस्थान दृष्टि कोचिंग के शिक्षक Vikas DivyaKirti भगवान राम और माता सीता के प्रति अभद्र भाषा और झूठ का प्रचार प्रसार कर रहे हैं, जिसके बाद हिंदुओं की धार्मिक भावनाएं आहत हुई है और हंगामा बरपा है। पहले सुनिए वो क्या कुछ कह रहे हैं।
को सीते सीता रोगी बोला शायद पूजा पाठ करनी होगी पहले कुछ। तो राम ने जो वाक्य बोला है ना, बड़ा खराब वाक्य बोला है। मैं तो बोलते हुए मेरी जबान कट के गिर जाएगी, पर बोलना होगा, क्या करें। <laughs> तो ऐसा वाक्य बोला है, और वो वाक्य ये है कि हे सीते, अगर तुम्हें लगता है कि युद्ध मैंने तुम्हारे लड़ा है तो तुम्हारी गलतफहमी है। युद्ध तुम्हारे लिए नहीं लड़ा है, युद्ध अपने कुल के सम्मान के लिए लड़ा है। और रही तुम्हारी बात, जैसे कुत्ते द्वारा चाटे जाने के बाद घी भोजन योग्य नहीं रहता है, वैसे तुम अब मेरे योग्य नहीं हो।
अब इसी वीडियो के वायरल होने के बाद बवाल मचा हुआ है। दृष्टि कोचिंग को बैन किए जाने की मांग उठ रही है। Vikas DivyaKirti अपनी क्लास में विद्यार्थियों को बता रहे हैं कि भगवान राम ने रावण से युद्ध माता सीता के लिए नहीं बल्कि अपने कुल के सम्मान की रक्षा करने के लिए किया था। इसके बाद वो मर्यादा की सीमा को पार करते हुए माता सीता की तुलना कुत्ते द्वारा चाटे हुए घी से कर डालते हैं। बस यही बात किसी को हजम नहीं हो रही। हालांकि Vikas DivyaKirti अपनी बात में पुरुषोत्तम अग्रवाल के जिस लेख का जिक्र कर रहे हैं उसे प्रामाणिक माना ही नहीं गया है, क्योंकि रामायण के तथ्य और साक्ष्य केवल वाल्मीकि की रामायण में ही मिलते हैं। उसी रामायण को हिंदुओं में मान्यता अनुसार पूजा जाता है। ऐसे में Vikas DivyaKirti या कोई और किसी भी रचना या लेखन के आधार पर ऐसे तथ्य पेश करेंगे तो धार्मिक भावनाएं आहत होना लाजमी है।
वहीं सबसे बड़ा सच यह है कि महर्षि वाल्मीकि ने रामायण की रचना को युद्ध कांड के बाद ही समाप्त कर दिया है। इसके बाद तमाम ऐसे लेखकों ने अपने हिसाब से भगवान राम के चरित्र को गढ़ा और प्रस्तुत किया। अब इन्हीं लेखकों की वजह से भगवान राम और माता सीता को बदनाम किया जा रहा है। इसीलिए समझना जरूरी है कि वाल्मीकि रामायण के अलावा किसी और रामायण को विश्वसनीय माना ही नहीं जा सकता और वाल्मीकि रामायण में कोई भी ऐसा जिक्र नहीं है जो Vikas DivyaKirti बता रहे हैं। फिलहाल तो उनकी इसी वजह से आलोचना हो रही है और तृणमूल कांग्रेस के नेता कीर्ति आजाद भी Vikas DivyaKirti के इस दिव्य ज्ञान पर भड़कते हुए लिखते हैं, ये बड़ा ही बेहुदा और बदतमीज आदमी है, इस पर तुरंत एफ I R होनी चाहिए। सिया राम दोनों का अपमान। वहीं bjp नेता अरुण यादव का कहना है, आज मैं ऐसे कोचिंग सेंटर को बंद करवाने के लिए आवाज उठा रहा हूं जिसने सनातन धर्म का अपमान किया है। क्या आप सभी सनातनी मेरा साथ देंगे? साध्वी प्राची ने लिखा, I request to government ban Drishti I A S. Jitendra Pratap Singh नाम के यूजर ने लिखा, सनातन धर्म का अपमान करने, श्री राम जी और सीता मैया के लिए घोर अपमानजनक शब्द इस्तेमाल करने वाले दृष्टि I A S coaching को तत्काल बंद करो। कोचिंग सेंटर के संचालक Vikas DivyaKirti को गिरफ्तार करो। तो कुछ इस तरीके से Vikas DivyaKirti और दृष्टि कोचिंग को लेकर ट्विटर पर ट्रेंड चल रहा है और बॉयकॉट करने की मांग उठी है। आपको बता दें, दृष्टि the vision की स्थापना नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में डॉक्टर Vikas DivyaKirti और डॉक्टर तरुणा वर्मा ने की थी। फिलहाल इसके संस्थापक दिव्यकीर्ति हिंदू धर्म के खिलाफ ऐसा बोलकर फंसते नजर आ रहे हैं। देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है।